जय श्री कृष्णा। बहुत से साधक मंत्र सिद्धि के लिए लगे रहते हैं, पर उन्हें सिद्धि नहीं प्राप्त हो पाता है। आज मैं आपको एक जिन्न की मंत्र बता रहा हूँ। बहुत पावरफुल जिन्न है और निश्चित रूप से इस जिन्न के विषय में कहा गया है, अगर कोई भी साधक इस जिन्न की उपासना करता है तो यह जिन्न साधक के सामने निश्चित रूप से प्रकट होता है और साधक की मनोकामना पूर्ण करता है। इसमें किसी प्रकार का कोई खतरा भी नहीं है। सामान्य रूप से इस साधना को किया जा सकता है। इस साधना को दो तरीकों से आप कर सकते हैं, मुस्लिम विधि से भी कर सकते हैं और तांत्रोक्त पद्धति से भी कर सकते हैं। तो चलिए हम आपको तांत्रोक्त पद्धति से इस मंत्र को सिद्ध करने के लिए प्रयोग विधि बताते हैं। सर्वप्रथम आपको जो दिन चयन करना होगा, शुक्रवार के दिन से इस दिन की साधना करनी होगी। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, दो मिनट में सामने होगा। निश्चित रूप से मंत्र सिद्धि के बाद दो मिनट में ही जिन आपके सामने उपस्थित हो जाएगा। इस बात के लिए आपको विश्वास करना चाहिए। सबसे पहले आपको इस जिन्न के मंत्र को सिद्ध करना पड़ेगा। शुक्रवार की रात्रि से इस मंत्र की साधना आपको शुरू करनी होगी। आप अपने एकांत कमरे में अगरबत्ती, धूपबत्ती और गुलाब की पंखुड़ियाँ रख करके और सफ़ेद मिठाई रख करके जिन्न की उपासना शुरू करेंगे। आप अगरबत्ती जला लें, धूप बत्ती जला लें और गुलाब रख लें, इत्र रख लें और सफ़ेद मिठाई रख लें जिन्न के लिए। दिशा पश्चिम की तरफ होगी और आप सफ़ेद आसन बिछा करके सफ़ेद वस्त्र पहन लें और हो सके तो एक मुस्लिम टोपी लगा लें। अगर टोपी उपलब्ध नहीं है तो रूमाल सर में बांध लें। इसके बाद जो मैं मंत्र बता रहा हूँ, इस मंत्र का शुक्रवार से शुक्रवार तक केवल केवल आपको ग्यारह ग्यारह माला सात दिन तक जपना है। तो मंत्र सुने। ओम ह्रीं अमुकस्य जिन्न तत्क्षण हाजिर हो। ओम ह्रीं अमुकस्य जिन्न तत्क्षण हाजिर हो। ये इस जिन्न का मंत्र है। इस मंत्र के विषय में कहा जाता है कि यह मंत्र सामूहिक मंत्र है। आप जिस भी क्षेत्र में रह रहे होंगे, कोई भी मौलवी या मुल्ला मरा होगा तो उसकी आत्मा अगर जिन जिन्नात की कैटेगरी में होगी तो तत्क्षण आपके आसपास अगर घूम रही होगी वातावरण में तो वो आपके सामने उपस्थित हो जाएगी। लेकिन ध्यान रखिएगा, यह जो जिन्न हाजिर होगा आपके सामने वह पूर्णतः सात्विक होगा, क्योंकि आपके आसपास के ही वातावरण में जो जिन्न जिन्नात होंगे वही आपके सामने आएंगे। इस साधना में किसी प्रकार का कोई खतरा नहीं है। आराम से इस साधना को आप पूर्ण कर सकते हैं मेरे बताए गए विधि अनुसार। तो आशा करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आया होगा।